वेलकम स्टूडेंट तो यहाँ पे हमारे पास एक AIEEE 2012 का एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल यहाँ पे दिया है जिंक प्लस प्लस का जिंक हुआ है निकेल टू प्लस का निकेल हुआ है Fe टू प्लस का Fe हुआ है। और इनके स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल यहाँ पे जिंक के लिए दिया है minus zero point seven six nickel के लिए दिया है माइनस ज़ीरो पॉइंट टू थ्री और आयरन के लिए दिया है minus zero point four four volt respectively. तो यहाँ पे रिएक्शन दी गई है X + Y दो plus it gives X two plus plus Y. तो ये रिएक्शन किस, कौन से यहाँ पे हमें पोटेंशियल कौन से यहाँ पे कपल करना पड़ेगा, तो यहाँ पे वो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस। तो स्पॉन्टेनियस के लिए फंडा क्या है, देखो ये सिंपल सा एक फंडा है इसको। तो यहाँ पे सिंपल सा एक फंडा है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल यहाँ पे ज़्यादा चाहिए, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल यहाँ पे ज़्यादा चाहिए। इसका मतलब ई जीरो वैल्यू यहाँ पे क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी। जब ई जीरो वैल्यू पॉजिटिव आएगी तो उसका डेल्टा जी ऑटोमेटिकली क्या आएगा, यहाँ पे निगेटिव आएगा, क्योंकि यहाँ पे N minus N F E zero cell है, तो सेल पॉजिटिव आएगा तो डेल्टा जी ऑटोमेटिकली निगेटिव है। तो यहाँ पे हमें समझना क्या है, हाई स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, इसके बदले में यहाँ पे हम ऐसा भी लिख, लिख सकते हैं। अभी रिडक्शन के टर्म में हमें यहाँ पे लिखना है, एक तो हमने ऑक्सीडेशन रिडक्शन के टर्म में लिखा है, अभी खाली रिडक्शन के टर्म में यहाँ पे समझेंगे। देखो ओनली रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म में क्या समझेंगे, तो ओनली रिडक्शन के टर्म में क्या रहेगा, हाई स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल एक होना चाहिए और दूसरा low reduction, low standard reduction potential होना चाहिए। तो यहाँ पे चलो हाई स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल किसका है, देखो एकदम सबसे ज्यादा, तो सबसे ज्यादा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, देखो किसका दिखाई दे रहा है, यहाँ पे निकेल का दिखाई दे रहा है। तो निकेल हो जाएगा यहाँ पे क्या आपका कैथोड, तो निकेल यहाँ पे बनेगा कैथोड, मतलब उसका रिडक्शन हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एनोड पे यहाँ पे जो रहेगा वो रहेगा low standard reduction potential, low यहाँ पे सबसे कम रिडक्शन पोटेंशियल किसका है, तो यहाँ पे देख सकते हैं जिंक का है, तो यहाँ पे इसका रिडक्शन पोटेंशियल सबसे कम है। तो यहाँ पे लेंगे एनोड साइड पे, तो यहाँ पे हमने कैथोड एनोड की रिएक्शन लिखी हुई है। तो फिलहाल अभी यहाँ पे ओवरऑल रिएक्शन यहाँ पे हम लिखेंगे, दो हाफ सेल रिएक्शन लिखा है, यहाँ पे एक लिखा है रिडक्शन और यहाँ पर लिखा है ऑक्सीडेशन। तो दोनों का यहाँ पे हम एडिशन करेंगे, इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएँगे और ओवरऑल रिएक्शन यहाँ पे हम लिखेंगे। तो ओवरऑल रिएक्शन हो जाएगी zinc solid plus N I nickel plus plus, it give zinc plus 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 nickel solid. तो फिलहाल यहाँ पे हमारा एक्स जो रहेगा वो रहेगा, रहेगा यहाँ पे जिंक, तो यहाँ पे देख सकते हैं X is equal to zinc, एक ही ऑप्शन के अंदर है देखो। और दूसरा Y जो रहेगा Y प्लस प्लस है तो वो रहेगा निकेल प्लस प्लस, तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन के अंदर है, तो ऑप्शन नंबर। अभी इस केस में सेल पोटेंशियल हम कैलकुलेट करेंगे, ई जीरो सेल यहाँ पे जो रहेगा वो कितना रहेगा, E zero cathode minus E zero anode. अभी ये कैलकुलेशन यहाँ पे हम करेंगे। तो यहाँ पे अभी स्टैंडर्ड सेल जो रिएक्शन आ रही है वो यहाँ पे कितना आ रहा है देखो, E zero cell is equal to plus zero point five three volt इतना यहाँ पे आ रहा है। तो ये पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, तो ये पॉजिटिव वैल्यू आएगी तो यहाँ पे देख सकते हैं डेल्टा जी जो आएगा यहाँ पे नेगेटिव आएगा। तो यहाँ पे जो डेल्टा जी की वैल्यू आ रही है यहाँ पे माइनस में आ रही है, तो फिलहाल हमारा यहाँ पे रिएक्शन क्या हो जाएगी, spontaneous हो जाएगी। डेल्टा जी की यहाँ पे कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं, ई सेल यहाँ पे पॉजिटिव आए तो भी यहाँ पे हम spontaneous बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर आ चुका है।